नमस्कार, स्वागत है आप सभी का BHU पाठशाला के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में। मैं हूं आदित्य सिंह। आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं BHU BLAT यानी Banaras Hindu university law admission test 2021 के EXAM PATTERN और एग्ज़ाम SYLLABUS के साथ-साथ इसको क्रैक करने की क्या बेस्ट STRATEGY होगी, इन सब बातों पर मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा। देखिए, मेरे ब्लैट लिखने का सेंस ये है, यहाँ पे 5 ईयर लॉ कोर्स जो कि BHU में संचालित किया जाता है उसके बारे में आपसे चर्चा करूंगा। तो चलिए विदाउट एनी डिले हम स्टार्ट करते हैं। पहले पैटर्न को देखेंगे, फिर SYLLABUS को देखेंगे, उसके बाद STRATEGY डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देरी के हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, पैटर्न ऑफ द एग्जामिनेशन क्या है उसको बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं। ये कोर्स सेल्फ फाइनेंस कोर्स है, यानी कि यहाँ पे आपको रेगुलर फीस जो कि 2 से 3000 के आसपास है, 2 से 3 हज़ार रुपये के आसपास है, और उसके साथ-साथ आपको 60,000 पर एनम आपको एक्स्ट्रा फीस भी देना पड़ता है। ये बात आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे। अब हम, मैं आता हूँ पैटर्न ऑफ द एग्जामिनेशन पे। देखिए, इस एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझ लीजिए। अगर मैं बात करूँ एग्ज़ाम मोड क्या है, तो पहले देखिए ये एग्ज़ाम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में होता है। अभी अगर मैं बात करूँ कि ईयर 2020 में एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में हुआ है। आगे हो सकता है कि ओनली ऑनलाइन मोड हो, तो आप उसके लिए भी तैयार रहेंगे। बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगला देखते हैं पॉइंट, मीडियम ऑफ एग्ज़ाम की अगर मैं बात करूँ तो ये एग्ज़ाम जो है वो इंग्लिश मीडियम में होता है। पहले इसका पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आता था, लेकिन अभी जो है, अब ये पेपर जो है ओनली इंग्लिश मीडियम में आता है। तो ये बात बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। अगर आप BHU में बी LLB की तैयारी करना चाहते हैं, बी LLB में प्रवेश पाना चाहते हैं, तो आपको इंग्लिश में अपनी जो जानकारी है, इंग्लिश पे पकड़ है, उसको बहुत ही अच्छी करनी पड़ेगी। आप बात बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद कर लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए। मैं बात करता हूँ टाइम ड्यूरेशन की। इस एग्ज़ाम को कितने समय में आपको क्वेश्चंस बनाने होते हैं। देखिए, यहाँ पे आपको 2 घंटे में, 2 आवर्स में अपने क्वेश्चंस को बनाने होते हैं। अब देखिए क्वेश्चन मोड क्या होता है, तो क्वेश्चन मोड जो है वो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। अगर मैं बात करूं कि कितने, अ, कुल प्रश्नों की संख्या होती है, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितना है, तो वो है 150, यानी कि आपसे 150 प्रश्न पूछे जाते हैं और आपको समय दिया जाता है 2 घंटे का। अब देखिए, अगर मैं आगे बात करूं कि टोटल नंबर ऑफ मार्क्स कितना है, तो 450 मार्क्स का ये एग्ज़ाम होता है। अब मैं आगे बात करता हूं कि अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको कितने मार्क्स मिलते हैं। देखिए, अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको 3 मार्क्स प्लस किए जाते हैं, यानी आपको 3 नंबर दिए जाते हैं। अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका 1 नंबर जो है वो माइनस कर दिया जाता है, यानी वो डिडक्ट कर दिया जाता है। यह बात आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। अब मैं आगे चलता हूँ। ये था पूरा पैटर्न कि किस तरीके से एग्ज़ाम होता है। अब मैं आगे चलता हूँ SYLLABUS की तरफ।
देखिए, इसका syllabus जो है वो थोड़ा सा अनप्रिडिक्टेबल सा है, यही सच्चाई है इसकी। आप इसको कैसे समझेंगे ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। आप प्रीवियस ईयर पेपर उठाइए, सिंस ये कोर्स थोड़ा सा नया है कंपेरेटिवली अदर कोर्सेज से, 2014 से इसकी शुरुआत की गई है, तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को उठाइए और वहाँ से चीज़ों को एनालाइज करिए कि कौन से पोर्शन से क्या-क्या क्वेश्चंस आ रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आपको अपनी प्रिपरेशन में बहुत ही आसानी होगी। सबसे बेस्ट तरीका यही है आपके प्रिपरेशन का। देखिए, यहाँ पे बहुत कुछ क्लियरली नहीं लिखा हुआ है कितने क्वेश्चंस रहेंगे। हाँ, ये एक चीज़ लिखा है कि डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे, वन हंड्रेड फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अगर syllabus की मैं बात करूँ तो ये ऑफिशियल syllabus है general awareness and current affairs का। ये एक सेक्शन है, यहाँ पे कोई नंबर ऑफ क्वेश्चंस स्पेसिफिक नहीं दिया हुआ है कितने क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद legal aptitude and mental ability दिया हुआ है BHU के बुलेटिन में। उसके बाद मैं बात करूँ इंग्लिश कंप्रीहेंशन, ये पूरा था syllabus. अब मैं डिटेल्ड में मैं बात करता हूँ कि आखिर syllabus में कहाँ से क्या पढ़ना होगा। देखिए, general awareness and current affairs की अगर मैं बात करूँ तो आप सब जानते हैं general awareness and current affairs, current affairs आपको प्रिपेयर करना होगा सिंस इसका अच्छा खासा वेटेज है। अगर मैं बात करूँ ईयर 2020 की, तो वर्ष 2020 में बी LLB के एग्ज़ाम में अच्छा खासा यानी कि near about 17 to 80 questions current affairs के पूछे गए थे। अगर मैं रफली बात करूं तो 2020 में यानी 2020 में आपके 40 क्वेश्चंस इस सेक्शन से आए हुए थे, general awareness and current affair से। लीगल एप्टीट्यूड के कितने क्वेश्चंस थे, 40 क्वेश्चंस थे, और मेंटल एबिलिटी के भी 40 क्वेश्चंस थे। और जो ये कंप्रीहेंशन पोर्शन है इसके कितने क्वेश्चन थे, 30 क्वेश्चंस थे। यानी यहाँ से 40 क्वेश्चंस थे आपके, लीगल एप्टीट्यूड से 40 क्वेश्चन थे और मेंटल एबिलिटी से 40 क्वेश्चन थे, और ये हो गया 120 और 30 क्वेश्चन आपके इंग्लिश कंप्रीहेंशन से, से थे। ये इस साल का यानी कि पेपर पैटर्न है, लेकिन ये कोई फिक्स्ड पेपर पैटर्न नहीं है, इस बात को बिल्कुल ध्यान में, में रखेंगे और दिमाग में बैठा लेंगे। अब मैं बात करता हूँ करंट अफेयर के सेक्शन में। आप सब जानते हैं कि जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, इंपॉर्टेंट जजमेंट्स आ रही हैं, इन सब चीज़ों को आपको पढ़ना है। एक लीगल पर्सपेक्टिव से भी आपको चीज़ों को पढ़ना है और जनरल अवेयरनेस के भी पर्सपेक्टिव से पढ़ना है। उसके बाद हिस्ट्री हो गया आपका, पॉलिटिकल साइंस हो गया, जोग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, जनरल साइंसेज हो गया, ये सब चीज़ें भी आपको कवर करनी है। इनसे भी अच्छे खासे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब मैं आगे बात करता हूँ कि लीगल एप्टीट्यूड सेक्शन जो है हमारा है उसको कैसे टैकल करना है, उसको कैसे अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है, ये बहुत ज़रूरी है। देखिए, इस बार 40 क्वेश्चंस जो पूछे गए थे उनमें कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आए थे, इनको ध्यान से सुन लीजिए, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, असर्शन एंड रीजन से अच्छे खासे क्वेश्चंस आए थे, near about five to seven questions यहाँ से आए थे। उसके बाद legal principle and factual situation से क्वेश्चंस आए हुए थे। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो कुछ क्वेश्चन ऐसे भी थे जो इंपॉर्टेंट कमिटीज़ से थे। जैसे एक क्वेश्चन था कि banning and controlling ragging in educational establishments in India, इससे क्वेश्चन करके था। ये राघवन कमेटी थी, ऐसे ऐसे बहुत से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो इंडियन पॉलिटी, उसको हम कहाँ भूल सकते हैं, वो भी इसी में इंक्लूड किया जाता है स्पेसिफिकली। और अगर मैं बात करूँ सुप्रीम कोर्ट के जो स्पेशल प्रोविजंस हैं, फिर आपके हाई कोर्ट्स के स्पेशल प्रोविजंस हैं, इन सब चीज़ों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जजेस को कैसे रिमूव किया जा सकता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो आपके जो साइबर क्राइम्स है उनसे भी अब क्वेश्चंस आने लगे हैं। मतलब ये ट्रेंड चेंज हो रहा है। मेरे कहने का सेंस यही है कि आप पेपर को एनालाइज करिए और ट्रेंड को समझिए, उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करिए अपनी। और उसके बाद मैंने पॉलिटी आपको बता ही दिया, रिट्स से क्वेश्चंस आते हैं कि कितने टाइप्स ऑफ रिट्स हैं। उसके बाद अगर कोई करंट अफेयर्स है राज्यसभा से रिलेटेड या लोकसभा से रिलेटेड, या फिर ऐसे करंट अफेयर्स जो कि लॉ के स्टूडेंट्स को पता होने चाहिए, वैसे क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। उसी के साथ साथ एक अच्छा खासा वेटेज रखता है आपका लीगल टर्म्स एंड मैगजीन्स का जो सेक्शन है। लीगल टर्म्स एंड मैगजीन्स जो है वो आठ से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इसी चैनल पे BHU पाठशाला पे ही अच्छे खासे वीडियोस, सात से आठ वीडियोस मेरी अपलोड हैं वहाँ पे, आप उसको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। लीगल एप्टीट्यूड के प्लेलिस्ट में उनसे अच्छे खासे क्वेश्चंस भी आपको मैच कर सकते हैं, यानी यार उसको आप देखते हैं तो आपको बहुत हेल्प मिलेगा। यानी आठ से दस क्वेश्चंस का weightage legal magazines and terms का होता है। उसके बाद मैं बात करता हूँ पॉलिटी, मैंने आपको बता ही दिया कि पॉलिटी के शेड्यूल से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इंपॉर्टेंट आर्टिकल से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, वो लीगल एप्टीट्यूड में ही रहता है। यानी कि ऐसे समझ लीजिए कि अगर आप B H U B L L B देने जा रहे हैं तो आपको बेसिक कॉमन जो लीगल नॉलेज है, यानी कि बेसिक लीगल नॉलेज आपको बिल्कुल होना ही चाहिए, चाहे आप उसको बेसिक लीगल नॉलेज कह लीजिए या कॉमन लीगल नॉलेज कह लीजिए। उसके बाद मैं बात करता हूँ कुछ जो जजमेंट्स हैं वो मैंने बता ही दिया। फिर उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट केसेस भी आपसे पूछे जाते हैं, ये भी आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखेंगे। और देखिए कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं जो कि किसी थ्योरी पे बेस्ड हो। जैसे क्वेश्चन पिछले साल पूछा गया था, इसी साल 2020 में, according to Austin the law originated originates from, ऐसे ऐसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं जो कि बिल्कुल बेसिक होते हैं। आपको आईपीसी से कुछ बेसिक से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आपके लोकसभा के प्रोविजंस क्या हैं, मतलब कुल मिला के समझिए आप पॉलिटी एक अच्छे तरीके से तैयार कर रखिए। और उसके बाद अटॉर्नी जनरल क्या है, कैग क्या है, इस तरीके के कुछ कुछ क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो ओवरऑल मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि लीगल एप्टीट्यूड में आपको क्या पढ़ना है, किस प्रकार की चीज़ें पढ़नी है। प्रैक्टिस करिए, पहले थ्योरी पढ़िए अच्छे से, कंसेप्ट को क्लियर करिए, उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, जितना हो सके आप उतना प्रैक्टिस करिए, क्योंकि जब चीज़ें अनडिफिनिट हों तो आपके पास केवल एक अच्छा ट्रिक और एक अच्छा स्ट्रेटजी यही होता है कि आप चीज़ों को अच्छे से समझिए, पढ़िए और अधिक से अधिक प्रैक्टिस करिए।
मैं बात करता हूँ मेंटल एबिलिटी की, तो यहाँ पे आपको रीजनिंग एंड मैथ्स दोनों मिला के 40 क्वेश्चंस का इस बार का सेक्शन बना रहा था और उसमें उन 40 क्वेश्चंस में से आपको अच्छे खासे यानी कि 20 से आसपास रीजनिंग के क्वेश्चन थे और 20 के ही आसपास आपके मैथ्स के भी क्वेश्चन, यानी कुल मिला के 40 क्वेश्चंस थे। उनको भी आप अच्छी तरीके से टैकल करेंगे। आपको क्या करना होगा उसके लिए, आप किसी भी रिलायबल सोर्स से अपनी बुक से पढ़िए और उसी के साथ साथ आप अधिक से अधिक प्रैक्टिस करिए। आप बेटर प्रिपरेशन के लिए हमारे ऑनलाइन कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। उनके उसके लिए यानी अगर आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पूरी डिटेल में जानकारी भी दी हुई है, साथ ही साथ कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है जहाँ पे आप कॉन्टैक्ट करके आप रजिस्ट्रेशन करा के अपनी इनरोलमेंट करा सकते हैं। अब देखिए मैं बात करता हूँ इंग्लिश कंप्रीहेंशन की। देखिए इंग्लिश कंप्रीहेंशन में आपका ग्रामर पोर्शन भी आता है, ये थोड़ा सा ईजी पोर्शन होता है। इसमें आप अच्छा ग्रिप बना के थर्टी में से अगर क्वेश्चन आते हैं, अगर थर्टी क्वेश्चन आते हैं तो आप नियर अबाउट ट्वेंटी फाइव प्लस कर सकते हैं। तो ये एक स्कोरिंग सेक्शन होता है, आप इस पर बिल्कुल ध्यान देखेंगे। उसके बाद मैं आगे बात करता हूँ। देखिए मेरा एक सबसे अच्छा स्ट्रेटजी है द लेस इज़ मोर. मैं आपसे हमेशा कहता हूँ, देखिए आप कम पढ़िए लेकिन जो पढ़िए उसको बार बार रिवाइज़ करिए, क्योंकि रिवीजन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. आप बहुत कुछ पढ़ लें और उनसे क्वेश्चंस जब आएँ तो आप नहीं कर पाएँ, ये बिल्कुल ख़राब बात है, बिल्कुल अच्छी बात नहीं है, आपके लिए अच्छा नहीं होगा। तो आप जो पढ़िए आप सॉलिड पढ़िए, उनमें से अगर क्वेश्चंस किसी भी तरीके से पूछा जाए, कितना भी ट्विस्ट कर दिया जाए क्वेश्चन को, अगर आप उसका आंसर सही करते हैं तो वही पढ़ाई, वही स्ट्रेटजी आपकी दी बेस्ट है। तो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ आप कम पढ़िए लेकिन वही अधिक है। कब अधिक होगा वो आपके लिए, जब आप बार बार रिवाइज़ करेंगे। तो the less is import the less is more, ये आप हमेशा याद रखेंगे। ये मेरी स्ट्रेटजी है, मैं आपको इसलिए आपको शेयर करता हूँ। आपकी जो भी स्ट्रेटजी हो बट वो पॉजिटिव स्ट्रेटजी होनी चाहिए। अब मैं आगे बात करता हूँ आपसे अपने बेस्ट विशेज़ की। मेरी बेस्ट विशेज़ आप सबके साथ हैं कि आप BHU जैसे एक बड़ी यूनिवर्सिटी में आप अपने प्रवेश पाएँ और साथ ही साथ इसको महामना की बगिया भी कहा जाता है। तो मैं आशा करता हूँ कि आप सब वर्ष 2021 में महामना की बगिया में आप जिस भी कोर्स में इच्छुक हैं, अगर यहाँ मैं बात करूँ बी LLB की, तो आप उसमें प्रवेश अवश्य प्राप्त करें। और इसी के साथ साथ अगर मैं आपसे बात करता हूँ कि अगर आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज़ को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इस दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आप हमारे कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ पूरी जानकारी कि कोर्स को कैसे ज्वाइन करना है वो कमेंट बॉक्स में दी हुई है। अब देखिए मैं बेस्ट विशेष क्यों आपको कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आप सही तरीके से एक पॉजिटिव डायरेक्शन में अगर प्रिपरेशन करते हैं तो दुनिया में कोई भी चीज़ कठिन नहीं है। सो, मैं लास्ट में यही बोलूँगा, all the best for your BHU BLAT फाइव ईयर लॉ कोर्स का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसके लिए मैं आपको बेस्ट विशेस दे रहा हूँ। साथ ही साथ मैं अपना लास्ट में एक क्वोट बोलूँगा आपके लिए, be updated, be upgraded and be educated. इसी के साथ आप सभी का हमारे BHU पाठशाला टीम की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद।